मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं माधुरी Mdlawclasses में आप सभी का welcome करती हूँ। आज का जो हमारा सेशन है वो Summary trial को लेके है। लास्ट सेक्शन, लास्ट सेशन में अपनों ने क्या की थी, सेशन ट्रायल देखी थी। अगर आप सभी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पे अपलोडेड है, आप जाके उसको देख सकते हैं। आज जो हम पढ़ेंगे वो Summary trial के बारे में पढ़ेंगे कि Summary trial क्यों आई, इसका ऑब्जेक्ट क्या था, कौन-कौन Summary trial कर सकता है, किन मैटर्स में कर सकता है। बिल्कुल इजी है। Summary trial का एक पर्टिकुलर मेंस का क्वेश्चन बनता है और, और प्री के इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। तो आज सारे वो क्वेश्चन क्लियर करेंगे और अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले बात आती है कि Summary trial crpc में, Summary trial crpc में चैप्टर 21 में पढ़ते हैं, चैप्टर 21 में पढ़ते हैं और 260 से लेके 265 तक में पढ़ते हैं। देखिए ये Summary trial का मेंस का क्वेश्चन है। यदि मेंस का क्वेश्चन में Summary trial पूछी जाती है तो 260 से लेके 265 तक अपनों को कंप्लीट सेक्शंस लिखने पड़ते हैं, ठीक है। तो Summary trial में सबसे पहले बात आती है सेक्शन 260 की, कि संक्षिप्त विचारण करने की शक्ति किसको है, कि कौन Summary trial कर सकता है। सबसे पहले प्री का क्वेश्चन है कि अपने सीजेएम साहब कर सकते हैं, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट। जो हिंदी वाले हैं उनको हिंदी में पता होना चाहिए, इंग्लिश में भी पता होना चाहिए, मतलब जो भी मीडियम है उनको ऑपोजिट में भी पता होना चाहिए। जैसे सीजेएम साहब कर सकते हैं, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कर सकते हैं, देन एमएम कर सकते हैं, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, हिंदी में बोलेंगे इसको महानगर मजिस्ट्रेट कर सकते हैं, and third first class judicial magistrate. लेकिन याद रखना है कि फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट, प्रथम वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट कब करेगा, जब उसको हाई कोर्ट, जब उसको हाई कोर्ट विशेषतया क्या करेगा, सशक्त करेगा, स्पेशली एम्पावर्ड करेगा, तभी वो क्या करेगा, Summary trial को फॉलो करेगा। डायरेक्ट वो Summary trial फॉलो नहीं करेगा जब तक उसको हाई कोर्ट अपॉइंट नहीं करता। ये तो आ गया कि कौन Summary trial कर सकता है। सेकंड आता है किन मैटर्स में Summary trial होती है। देखिए अपने शॉर्ट में पढ़ेंगे ताकि एग्जाम में आपको याद रहे कि कौन से सेक्शन में लिखनी है, कौन कौन से सेक्शन लिखने हैं जिसमें Summary trial होती है। इजी वे में याद करेंगे। सबसे पहले किन मैटर्स में हो सकती है, तो इन्होंने क्या लिख दिया फर्स्ट क्लोज में कि जिसमें डेथ, लाइफ इम्प्रिजनमेंट और 2 साल तक के, मतलब 2 साल तक के जिनमें पनिशमेंट दी हुई है उसमें वो नहीं कर सकते। इन्होंने क्या दे दिया, नेगेटिव सेंस दे दिया। तो अपनों को क्या याद रखना है, सिंपल याद रखना है, जिसमें 2 साल तक की पनिशमेंट है, अब 2 साल से ऊपर नहीं जाएंगे, मतलब 2 साल तक की जिसमें पनिशमेंट है उसमें क्या होगी, अपनी Summary trial फॉलो होगी। सेकंड कहता है कि सेक्शन 379, 380, 381 में 381 में जब कोई प्रॉपर्टी चुराई जाती है तो कब Summary trial फॉलो की जाएगी? जब उस प्रॉपर्टी का मूल्य क्या है, दो हज़ार रुपये तक है। ठीक है, दो हज़ार रुपये तक है, तब क्या करेंगे, Summary trial फॉलो होगी और Summary trial की जाएगी। मतलब फर्स्ट, फर्स्ट क्लोज था जिसमें पनिशमेंट दो साल तक की है, सेकंड जिसमें 379, 380, 381 में जब प्रॉपर्टी चुराई जाती है तो उसकी उसका मूल्य क्या हो, दो हज़ार रुपये तक हो। सेकंड कहता है, थर्ड क्लोज कहता है कि जिसमें सेक्शन 411 और 414, मतलब जब प्रॉपर्टी चुराई जाती है तो उसमें क्या करना है, उसकी प्रॉपर्टी में सहायता करना व्ययन करने के लिए। लेकिन इसमें भी क्या याद रखना है, प्रॉपर्टी कितने तक होनी चाहिए, दो हज़ार रुपये तक की होनी चाहिए। तो फर्स्ट जहाँ पे पनिशमेंट दो साल तक की है, सेकंड 379, 380, 381 में और फिर 411, 414 में। नेक्स्ट क्या कहता है, सेक्शन 454 और 456 में जब लोक परिशांति भंग की जाती है तब क्या होगी, इसमें भी क्या दी गई है कि प्रॉपर्टी कितनी होनी चाहिए, दो हज़ार रुपये तक की होनी चाहिए। एंड लास्ट क्लोज क्या कहता है, 504 और 506 में जब आपराधिक अभित्रास किया जाता है तब क्या हो जाएगी, इसमें Summary trial फॉलो होगी। तो सिंपल सा है, जब आप बेरक देखेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा हार्ड लगता है पढ़ने में, तो याद कैसे रहें, सबसे पहले याद रखेंगे कि जिसमें दो साल तक की पनिशमेंट है उसमें Summary trial होगी। सेकंड जिसमें 379, 380, 381 में दिया हुआ है। देन आगे चलेंगे तो 411 और 414, उससे आगे चलेंगे तो चार सौ चौपन और चार सौ छप्पन, एंड लास्ट चलेंगे तो 504 और 506। तो इन सब में क्या होगी, Summary trial फॉलो होगी। नेक्स्ट आगे कहता है कि यदि इन पूर्ववर्ती धाराओं में किसी का भी अबेटमेंट किया जाता है या पूर्ववर्ती धाराओं में किसी का अटेम्प्ट किया जाता है तब भी क्या होगी, Summary trial फॉलो होगी। एंड नेक्स्ट क्लोज कहते हैं कि पशु अतिचार अधिनियम की धारा 20 में यदि कोई कंप्लेंट होती है तब भी क्या की जाएगी, Summary trial फॉलो की जाएगी। अगर अब आप याद करेंगे जिन्होंने crpc पढ़ रखी है तो जो अपने सेक्शन टू में, सेक्शन टू के क्लोज डी में जब अपने परिवाद पढ़ते हैं तब उसमें भी ये चीज़ बताई हुई है, किसमें परिवाद होता है कि पशु अतिचार अधिनियम की धारा 20 में जब कोई कंप्लेंट की जाती है तो वो भी कंप्लेंट में आती है। रिकॉल करने के लिए आप ये याद कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपल कौन कर सकता है, सीजेएम, एमएम और एफजेएम कर सकते हैं। एफजेएम कब कर सकता है, जब हाई कोर्ट स्पेशली एम्पावर्ड करे। किन मैटर्स में कर सकता है, तो इन इन मैटर्स में कर सकता है। ये मैं याद करने का वे बता रही हूँ ताकि एग्जाम में आप कोई भी क्लोज भूले ना, क्योंकि आप यहाँ से स्टार्ट करोगे 379 से करोगे, देन 380, 381, थोड़ा आगे जाओगे तो 411, 414, उससे आगे जाओगे तो चार सौ चौपन, चार सौ छप्पन, फिर लास्ट जाओगे तो 504 और 506। इनमें क्या होता है, Summary, किन किन मैटर्स में Summary trial होती है। Then next section आता है 261। 261 जो सेक्शन है इंपॉर्टेंट है, प्री का क्वेश्चन भी आता है इसमें। इन्होंने कह दिया कि क्या सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट भी कर सकता है Summary trial? तो आंसर है हाँ, लेकिन कब कर सकता है? जब उसको हाई कोर्ट बोले। ठीक है, याद रखना है जब हाई कोर्ट उसको सशक्त करता है तभी सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट क्या कर सकता है, Summary trial कर सकता है। अब बात आती है कि किन मैटर्स में कर सकता है, तो याद रखना ऐसे मैटर जो ओनली फाइन से रिलेटेड है एंड सेकंड जिसमें सिक्स्थ मंथ तक की पनिशमेंट दे रखी है, जिसमें फाइन, जो फाइन है वो इंक्लूड भी हो सकता है और एक्सक्लूड भी हो सकता है। सिंपल, तो सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट, द्वितीय वर्ग न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा संक्षिप्त विचारण कब किया जाएगा? जब हाई कोर्ट कहेगा। किन मैटर्स में कर सकता है? जो ओनली फाइन से रिलेट है या जिसमें सिक्स मंथ तक की पनिशमेंट है, जिसमें फाइन इंक्लूड भी हो सकता है एक्सक्लूड भी हो सकता है। Then next आता है 262। 262 में क्या कहता है? Procedure, कि संक्षिप्त विचारण करने की प्रक्रिया क्या होगी। अब देखिए इसमें जो procedure फॉलो किया जाएगा ऑलवेज याद रखना है उसमें सम्मन ट्रायल फॉलो की जाएगी। याद रखना है, प्री का क्वेश्चन है कि जब भी Summary trial होगी तो उसमें कौन सा procedure फॉलो किया जाएगा, तो उसमें सम्मन ट्रायल फॉलो की जाएगी। सम्मन ट्रायल अपने कहाँ पढ़ते हैं, तो रिकॉल कीजिए चैप्टर 20 में पढ़ते हैं, जो सेक्शन 251 से लेके 259 तक में पढ़ते हैं सम्मन ट्रायल। ठीक है, तो प्री का क्वेश्चन है, Summary trial में कौन सी ट्रायल फॉलो की जाएगी, ऑलवेज सम्मन ट्रायल फॉलो की जाएगी। Then next कहता है कि Summary trial में कितनी पनिशमेंट दी जाएगी। जब कोई मजिस्ट्रेट Summary trial फॉलो करेगा तो उसमें कितनी पनिशमेंट दी जाएगी, ऑलवेज 3 मंथ तक की पनिशमेंट दी जाएगी, इससे ज़्यादा पनिशमेंट Summary trial में नहीं दी जाएगी। सिंपल procedure कौन सा फॉलो किया जाएगा, सम्मन ट्रायल फॉलो की जाएगी। कितनी पनिशमेंट दे सकते हैं, 3 मंथ तक की पनिशमेंट दे सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि रिकॉर्ड क्या-क्या होंगे, कि संक्षिप्त विचारण में अभिलेख, कि जब संक्षिप्त विचारण करेंगे तो उसमें क्या-क्या रिकॉर्ड रखेंगे। सबसे पहले इसमें प्री का क्वेश्चन ये याद रखना है कि जो स्टेट गवर्नमेंट बताए वैसे वैसे उसमें रिकॉर्ड रखने हैं। अब आप खुद अपना कॉमन सेंस यूज कीजिए कि कोई भी केस होता है उसमें क्या-क्या रिकॉर्ड रखे जाएँगे। सबसे पहले क्या रखेंगे उसमें, कि जो सीरियल नंबर होता है केस का वो लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद में अपराध कौन सी तारीख को हुआ वो लिखेंगे। Then कि एफआईआर या कंप्लेंट कौन सी तारीख को की वो लिखेंगे। Then complainant कौन है, परिवादी कौन है उसका नाम लिखेंगे, एक्यूज्ड का नाम लिखेंगे, उसके पेरेंट्स का नाम लिखेंगे, ठीक है, उसका एड्रेस क्या है वो लिखेंगे, जजमेंट कौन सी तारीख को दिया वो लिखेंगे, एक्यूज ने अगर आ, क्या किया है, प्लीड गिल्टी किया है तो वो लिखेंगे। मतलब एक केस में क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है वो सब क्या करेंगे, अपने रिकॉर्ड लिखेंगे। और याद रखना है जो स्टेट गवर्नमेंट कहे वैसा करना है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट कहे। Then आता है कि जजमेंट, संक्षिप्त विचारण में क्या निर्णय कैसे लिखा जाएगा? तो याद रखना है, संक्षिप्त विचारण में जब कोई मजिस्ट्रेट क्या कर सकता है, संक्षिप्त विचारण को फॉलो करता है, तो वो कैसे लिखेगा? सारांश और निष्कर्ष के कारणों को, मतलब सारांश और जो निष्कर्ष कंक्लूजन लिखेगा उसके कारणों को संक्षिप्त में लिखेगा, मतलब ब्रीफ में लिखेगा और क्या करेगा, उसको राइटिंग में लिखेगा। सिंपल। देन 265 में आता है लैंग्वेज, कि न्यायालय की भाषा क्या होगी, मतलब कि जो रिकॉर्ड होंगे, जो जजमेंट होंगे, उसकी भाषा क्या होगी, किस भाषा में लिखे जाएंगे। तो प्री का क्वेश्चन है, कोर्ट की लैंग्वेज में लिखे जाएंगे कि निर्णय और अभिलेख की भाषा क्या होगी, कोर्ट की लैंग्वेज में होगी। देन नेक्स्ट कि जो भी जज, जो भी मजिस्ट्रेट जजमेंट देगा वो क्या करेगा, उस पर अपने साइन करेगा। सिंपल याद रखना है, जो भी मजिस्ट्रेट जजमेंट देगा उस पर अपने साइन लिखेगा। ठीक है, तो ये इतनी सिंपल सी Summary trial है, बिल्कुल इजी है। 260 में पार है, कौन-कौन कर सकता है, किन मैटर्स में होती है। 261 में सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट भी कर सकता है जब हाई कोर्ट एम्पावर्ड करे। 262 में procedure है, कौन सी ट्रायल फॉलो करेंगे, सम्मन ट्रायल फॉलो करेंगे और कितने, कितनी पनिशमेंट देंगे, 3 मंथ तक की पनिशमेंट देंगे। देन रिकॉर्ड्स क्या करेंगे, जो स्टेट गवर्नमेंट बताएगा वो वो रिकॉर्ड रखेंगे। देन जजमेंट क्या होगा, जजमेंट क्या करेंगे, इसमें ब्रीफ में लिखेंगे और उनके कारणों को अभिलिखित करेंगे। देन लैंग्वेज क्या होगी, कोर्ट की लैंग्वेज होगी और उस पर साइन होंगे। अब बात आती है कि Summary trial का ऑब्जेक्ट क्या है, Summary trial क्यों करनी पड़ी। तो एक केस नोट कीजिए, केस नोट कीजिए, B K Agarwal versus B K Agarwal versus B K Agarwal versus Bhatia ji का केस है, भाटिया 1988, ए आई आर क्या है, 1988 है। बी के अग्रवाल वर्सेस भाटिया जी का केस है 1988। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया कि संक्षिप्त विचारण का उद्देश्य क्या है, मामलों का शीघ्र निपटाना। क्या ऑब्जेक्ट है इसका, कि मामलों को शीघ्र निपटाना, जो छोटे मामले होते हैं उनको शीघ्र निपटाया जाए, ये सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया था। तो याद रखना कि Summary trial का ऑब्जेक्ट क्या है, कि इस मामलों का शीघ्र निपटारा करना। तो ये है Summary trial. आई होप आपको ये Summary trial क्लियर हो गई हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरी वीडियो को लाइक कर देना। Thank you so much.